भारत में बहुत से लोग हैं जो अभी सिर्फ बुद्ध का नाम जानते हैं और वो भी इतना महातमा बुद्ह या बुद्ध ऐसे हैं जो पैदा हुए हैं ऐसे पालती मारके बैठे रहेते हैं ये जो वीडियो है ये उनी के लिए हैं जो बुद्ध की बेसिक जानकारी जानना चाहते हैं बुद्ध एक आम इंसान रहे हैं जो खेत में काम करते थे उनको खेत ये बोला करते थे पुरानी भासा के अंदर छे वड नहीं था यानि छेत्र नहीं था तो जितने भी काम करने वाले थे वो खेत में काम करते थे उनको खेती ये बोलते थे बाद में जब संस्काइद भासा में आदे के और के को छे बोला गया तो उनको छेती ये बोलने लगे च्छत्री भी बोलने लगे या जो जमीन थी खेते उनको छेतर फल बोलने लगे आपका कितना छेतर है मेरा कितना छेतर है या आपका कितना खेत है या मेरा कितना खेत है दोनों बात एक है खेती हैँ और छेती है दौनों बात एख हैं क्योंकि भारत में और पूरी दुनिया की सब्वेटा में लडाईएं बहुत भात में आरम होई हैं खेत पे काम करना पहले आरम होई हैं भारत में कोई भी लडाई नहीं होती थी तो फिर आज की समय जिसको लड़ने वाला बोलते हैं लड़ा का बोलते हैं या जिसको छत्री बोलते हैं उठाई नहीं क्योंकि भारत में या तो जानवर पालना उनका मास निकालना उनकी खाल निकालना का ये काम था या फिर खेतों से जाके फलफरूट निकालना साग सब्जी वाना और खेतों में काम करना ये काम था, दो काम प्रमुक्ते, चुकि भारत में खेत जादा है, इसलिए खेत का काम जादा प्रमुक्ता, तो इसको खेत ये बोला करते थे, छेत ये, जो बुद्ध है, वो अपने खेत में 11 साल की उमर में काम कर रहे हैं, और एक फेस्टिवल आता है, जिसको बीज ब खेत में हल चलते हैं, और धान बोया जाता है, तो 11 साल की उमर में, जामुन की पड़क नीचे, गुद्ध ने, यानि सिद्धत गौतम ने, सिद्धत गौतम ने पहली वार विपसना साचादना की, उसके बाद फिर वो अपने काम में रम गे, क्योंकि उनके पिता जो सुद जो सुद्ध दन थे, उनको लगा के जो ये सिद्धत है, उनका बेटा है, इसका ध्यान कहीं कुछ द्यान वियान में जयादा रहत जWilliam में कम रहता है, उनकी साधी हुई, शाधी होने के बाद एक बेटा भी हुआ, मगर उनका ध्यान ये रहा कि ये दुख और दुख का का उन्होंने छे साल तक स्वय अध्यन किया, स्वय अध्यन के मतलब है अत्य अध्यन, जिसको अध्यन भी बोलते हैं, बोड़ी के अंदर देखा उन्होंने कि शरीर कैसे काम करता है, दुख कैसे काम आता है, ये बात वो बहुत पहले से जानना चाहते थे, कोई अगर गाली बगता है तो मुझे खराब क्यों लगती है और अगर कोई मेरी प्रसंसा करता है तो मुझे अच्छा क्यों लगता है जबकि उसने मुझे मारा नहीं, पीटा नहीं, कुछ दिया नहीं अगर किशी ने प्रसंसा की तो मैं मुझे बड़ा बढ़िया हो गया और अगर किशी ने मुझे गाली बखी तो मेरा मन खराब हो गया ये बातें उनको बच्पन से पशान करती थी, छे साल तक वो लगे रहे सब लोग उनको छोड़के भाग गये, मगर वो टटे रहे जट प्रतिग्या की और उनको वैसाख पूर्ण मा को इस बात का ध्यनुवा कि सरीर कैसे काम करता है, मन कैसे काम करता है, मस्तिक्स कैसे काम करता है ये ध्यान दे हैं कि मन और मस्तिक्स अलग अलग होते हैं मन को माइंड बोलते हैं मस्तिक्स को ब्रेंड बोलते हैं तो उन्होंने सारी खोज जो की वो मन पे की कि मन कैसे काम करता है क्योंकि जब भी हमारे मन में कोई काम करने लिए आता है लोगों उने को बहुत अच्छा लगा, लोगों के दुख दूर होते चले गए और 45 साल की उमर तक वो ये काम करते रहे अपने घर भी बापस गए, वहाँ जाके उन्होंने अपने पिता को, अपनी पत्नी को सब को ये सिखाया क्योंकि बुद्ध होने के बाद में ना कोई पिता रहता है, ना पत्नी रहता है मगर एक उपासा के उपास का एक तरह भिक्को संगे साथ में वो सारी चीज़ें उन्होंने वहाँ सिखाई उन्होंने कभी आत्मा या परमात्मा या इस्वर का नाम नहीं लिया, ना जिक्र किया, ना ही उनकी पूरी फ्लोस्पी में ये सब्द कहीं आते हैं, ना ही इन सब्दों का जिक्र है, ना ही इन सब्दों का उत्योग है सभी बातों के उन्होंने जवाब दिये उन्हों सभी बातों को जो समय गड़क होते थे और भारक होते थे जो याद करते थे वो याद करकर के आगे बढ़ाती रहे चलती रहे गुद्ध एक्सपायर हुए एक्सपायर होने के बाद उन्होंने अपना जितना भी ग्यान था वो समय लोगों को बता होगा था वही ग्यान आगे पड़ता रहा बाद में जाके स्री लंका में वो सारा ग्यान लिखा गया लिखके वो गंत बना उसका गंत बना और पूरी दुनिया के अंदर वो फैला समराट असो के समय सारा का सारा जितना भी यान था वो चरंपे था और पूरा भर्द एरान तक सारा एरान और थाइलेंड तक पूरा धमी धम चालता रफुआ कता था ये एक प्राकरतिक है धम जो बोलते हैं प्राकरतिक नियम को धम बोलते हैं इसको धम भी कह सकते हैं इसमें लड़ने जखणने की बात नहीं है, धम और धरम एक ही होता है, धम पाली भासा में बोलते हैं, पुरानी भासा जो बुद्ध के समय की थी, बाद में जब उस भासा को संस्काइट किया गया, तो उसमें आधा रह जोड दिया, जहां जहां दो सब्द आते थे आधे और पूरे, धम में आधा में और में आता है, तो आधा में खतम करके रह लगा दिया, ये पूरी भासा को संस्काइट किया गया, और आधे रह का इस्तमाल उपर और नीचे किया गया, तो धरम और धम एक ही बात है, दोनों में कोई अंतर नहीं है, दोनों ही प्राग करते हैं, बुद्ध की जो बातें थी वो समानता पर आधारे थी, सबी मनुस्य के लिए उन्होंने अपनी बातें बताईएं, सब कुछ सिखाईएं, जगे जगे उन्होंने जंगल साफ करें, जंगल साफ करके उनको विहार बोलते थे, उस जगे जहां उन्होंने काम किया, वहां इतने विहार बन गई कि उस जगे का नामी पुरा विहार पड़ गया बाद में जो लोग ऐसे थे जो असामानता को पसंद करते थे और जो लूट, खसोट और चोरी, चकारी, वेबचारी हद्ता को पसंद करते थे उन्होंने जितना भी काम असुख ने किया और बुद्ध ने किया उसको काटा, उसको दवाया, उसको मारा ये बहुत पहले लगबग अब से करीब सत्रे सो, अठारे सो साल पहले बताया जाता है जो हुआ है और चुकि बुद्ध ने जो काम किया, सुख ने जो काम किया वो पूरी दुनिया में फैल गया और सारा उनका रहात और लोगों ने उस अच्छी बात को पूरी दुनिया में एक्सेट किया धम भारत से तो चला गया, मगर पूरी दुनिया में फैल गया और बुद्ध क्योंकि बुद्ध का कोई नाम नहीं होता, बुद्ध एक डिग्री का नाम है, एक highest information का नाम है जो बताया जाता है, तो बुद्ध को मानने वाले बहुत सारे country और देश होगे, उस समय तक अमरिका की खोजने वही, वहां तक जा नहीं पायते इसलिए, बुद् का जो संग है, वो इस पात पर अधरित है, कि वो धम पर चलेगा, इसलिए यहां कोई मजव या कोई religion या कोई God, इन मानताओं से बहुत परह होता है, बुद्ध के जितने भी मानने वाले लोग हैं, वो सब मानता को, करुणा को, मैत्री को, और भाईचारे को, समानता को, इ बुद्ध को जाने, बुद्ध को पहचाने, बुद्ध ने क्या किया, कहा किया, कैसे किया, पूरी दुनिया में बुद्ध कितने चलते हैं, कितनी चलते हैं, बुद्ध कहा तक पहुंचे, भगवान बुद्ध क्या क्या किये, क्या क्या ने किये, वो सब आप समझें और ज अच्छा धम भी फाइदे में देता है असम्यक धम आपका नुक्सान कर देगा इसलिए धम को धम की तरह से सीखें आप सबको बुद्ध पूर्णिमा की बहुत-बहुत मंगल काम नाए धन्यवाद गुटन शर्णन गच्छा में धम भंवन शर्णन गच्छा में संघन शर्णन गच्छा में प्लाव जड़ो काम गच्छा में खाक भाउ एन शर्णन गयदादी अर्णन गच्छा में जड़ता है विल थाइन है